तो Gareeb Scientist में आप सबका स्वागत है। आज हम जानेंगे भारत के the DNA technology use and application regulation bill 2019 के बारे में। ये एक बिल है जो डीएनए टेक्नोलॉजी को रेगुलेट करेगा, बट कौन से फील्ड में, इसका हमें कैसा फायदा है और ये क्यों कंट्रोवर्शियल है, चलिए जानते हैं। इसका 2018 का वर्जन लोकसभा में पास भी हो गया था, पर जब ये राज्यसभा गया तो राज्यसभा वालों ने उसे ये कहा,
निकल, पहली फुर्सत में निकल, कोई जरूरत नहीं हिंदुस्तान को तेरी, पहली फुर्सत के निकल, समझा।
कंट्रोवर्सी जानने से पहले एक बार एक काम कैसे करते देख लेते हैं बहुत जल्दी। होता क्या है, हर सेल में आपकी बॉडी में एक डीएनए मॉलिक्यूल होता है, डायोक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड। ये डीएनए हर इंसान का अलग होता है। हर डीएनए में करीब 300 करोड़ क्रोमोसोम्स होते हैं, उनमें से 30 लाख क्रोमोसोम्स जो है वो सबके अलग होते हैं, यानी अलग कॉम्बिनेशन होते हैं, बाकी सिमिलर होते हैं। तो इसके थ्रू हम हर इंसान को एक अलग प्रोफाइल दे सकते हैं। इसे हम कहते हैं Dna profiling, यानी एक पर्सन को उसकी डीएनए से आइडेंटिफाई करना। तो क्या है ये बिल? तो इस बिल के थ्रू हम एक Dna bank सेटअप करेंगे, नेशनल और रीजनल। ये Dna banks जो है वो डीएनए सैंपल्स मेंटेन करेंगे। सैंपल्स अलग-अलग कैटेगरीज में स्टोर्ड होंगे, जैसे कि क्राइम सीन या कोई सस्पेक्ट या कोई ऑफेंडर जो ऑलरेडी क्राइम कर चुका है, मिसिंग पीपल या एक अनआइडेंटिफाइड डेड बॉडी। तो इन कैटेगरीज के थ्रू डीएनए सैंपल स्टोर किए जाएंगे। ये डीएनए सैंपल्स कंसेंट पे ही ले लिए जाएंगे, मतलब आपको पूछ के लिए जाएंगे, अनलेस आपका जो क्रिमिनल सेंटेंस यानी आपका जो पनिशमेंट है वो 7 साल से ज्यादा है। अगर ये बैंक्स जो स्टोर कर रहे हैं डीएनए ये लीक करते हैं इन्फॉर्मेशन, तो इन्हें 1 साल की जेल या 1 लाख तक का फाइन हो सकता है। और अगर कोई बैंक ये सैंपल्स के साथ टैम्पर करता है, मतलब डिस्ट्रॉय करता है या चेंज करता है, तो उसको 5 साल की सजा और 2 लाख तक की फाइन हो सकती है। अब आपके माइंड में एक सवाल आया रहेगा कि ये सब तो ऑलरेडी होता है। इसका आंसर हाँ भी और ना भी है। होता क्या है, जब आजकल डीएनए कलेक्ट करते हैं तो वो डेटाबेस में कोई स्टोर नहीं होता डीएनए, वो उसी क्राइम सीन के लिए उसी लोकली स्टोर होता है और फिर कुछ टाइम बाद डिस्ट्रॉय किया जाता है। तो ये सेव नहीं होते हैं बहुत सालों के लिए, तो बिल्कुल सेव नहीं होते। तो ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है जो ये बिल एड्रेस करने ट्राई कर रहा है। ये बिल तभी एक प्रपोजल में आया जब एक एनजीओ है जिसका नाम है लोकनीति फाउंडेशन, इन्होंने एक पीआईएल सबमिट किया सुप्रीम कोर्ट में, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन, कि India के पास कोई डीएनए डेटाबेस नहीं है अनआइडेंटिफाइड डेड बॉडीज को आइडेंटिफाई करने के या क्लेम करने के लिए। तो होता क्या है, India में कुछ करीब चालीस हजार डेड बॉडीज अनक्लेम्ड जाते हैं every year according to Rajya Sabha TV. और मैं राज्यसभा टीवी में देख रहा था कि होता क्या है कि जब पोस्टमार्टम के बाद अगर कोई अनक्लेम्ड जाता है बॉडी, तो कुछ हॉस्पिटल्स क्या करते हैं, उन्हें डंप कर देते हैं कहाँ तो बॉडीज को। तो इस वीडियो में आप देख सकते हो इस डेड बॉडीज को पूरा रिवर में डंप किया था किसी ने। यही नहीं, क्राइम सीन में अगर कोई केरला में क्राइम करता है, उसका डीएनए वहाँ हम लोग ने ले लिया, बट उसको छोड़ने के बाद वो दिल्ली चला जाता है और दिल्ली में कोई और क्राइम करता है, तो हमें उसे लिंक करने के लिए बहुत डिफिकल्ट हो सकता है, क्योंकि डीएनए मैच नहीं हो सक-, कर सकते हम लोग, क्योंकि हमारे पास डेटाबेस ही नहीं है। और सपोज आपका बच्चा मिसिंग हो गया, वो गुम हो गया, अगर आपको ढूंढना है तो आप करोगे क्या? ज्यादा से ज्यादा पुलिस ढूंढ सकती है फोटो लेके, बट अगर आपने अपने कंसेंट से आपका डीएनए दिया, इस डीएनए को इस डीएनए डेटाबेस में स्टोर किया, तो जब भी पुलिस को कोई भी मिसिंग बच्चा मिलता है, उस बच्चे का डीएनए लेके वो मैच करके देख सकते हैं इस डेटाबेस में, और अगर मैच होता है तो उस माँ को अपना बच्चा मिल जाएगा, जो बहुत अच्छी बात है। तो ये बहुत एडवांटेजेस है इस डीएनए बैंक के। तो इन सब में कंट्रोवर्सी कहाँ है, आप मुझसे पूछोगे।
हर चीज़ में कंट्रोवर्सी और नेगेटिविटी होती है, बस आपको ढूंढना है और हमारा अपोजिशन तो है ही। तो सबसे बड़ा इशू जो अपोजिशन कर रही है वो है प्राइवेसी के बारे में, कि डीएनए बहुत एक प्राइवेट चीज़ होती है और उसको कलेक्ट नहीं करना चाहिए। ये फर्स्ट आर्ग्यूमेंट है उनका। सेकंड उनका आर्ग्यूमेंट है कि ये डेटा अगर कोई मिसयूज करता है तो क्या होगा और कब तक ये डेटा रखा जाएगा, तो ये अलग अलग क्वेश्चंस उनके। और थर्डली वो इशू निकाल रहे हैं कि ये रिलायबिलिटी के ऊपर, कि ये टेस्ट कभी कभी फॉल्स दे सकते हैं रिजल्ट, स्पेशली तभी अगर आपका ब्लड ट्रांसफ्यूजन किया हो, मतलब ब्लड चेंज किया हो, या आपने कोई बोन मैरो ट्रांसप्लांट किया हो, तभी किसी और का डीएनए आपके बॉडी में जाता है और वो पूरा मेस हो जाता है, फिर उस केसेस में ये गलत दे सकता है रिजल्ट्स। तो ये सब इश्यूज निकाल रहे हैं। आपको क्या लगता है? ऊपर आई बटन में एक वोट आ जाएगा, आप वोट कीजिए, आपको लगता है कि ये बिल पास होना चाहिए कि नहीं, क्या ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एक पेरेंट को अपना बच्चा मिलने से, या बाकी जो इश्यूज मैंने आपसे कहे? आप बताइए, मैं डिसाइड नहीं करूंगा। इसके थोड़े प्रॉब्लम्स है जो ज़रूर सॉल्व करने पड़ेंगे, बट I hope इसके ऊपर सोल्यूशन हो गवर्नमेंट के पास। GyanKiGareebi सबसे बड़ी। जय हिंद, जय भारत। सब्सक्राइब ज़रूर करना।